अस्सलामुअलैकुम, hope you all are doing well. Welcome to another video. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छे डेली क्लेंज़र का रिव्यू करूंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, और अगर आप मेरी वीडियो से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। So let's get started. तो ये क्लेंज़र है फ्रॉम Nirvana botanics और ये बिल्कुल रिसेंटली लॉन्च हुआ है। ये डेली प्योरीफाइंग क्लेंज़र है, यानी कि आप इसे रोज़ाना यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मेंशन है कि it is suitable for oily and combination skin types, यानी कि जिन लोगों के स्किन ऑयली है या कॉम्बिनेशन टू ऑयली है वो इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर क्वांटिटी है हंड्रेड एम एल। इसके बैक पर हम देखते हैं तो सारे इंग्रेडिएंट्स वगैरह मेंशन हैं। अच्छा, Nirvana botanics जो है ये एक ऑर्गेनिक ब्रांड है। इनके सारी प्रोडक्ट्स जो हैं ये सिर्फ ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स से मिलकर बनी होती हैं। और यहाँ पे इनके क्लेंज़र का मेन इंग्रेडिएंट आप देख सकते हैं कि राइस एक्सट्रैक्ट्स इसमें शामिल हैं फॉर स्किन ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट। साथ में इसकी डायरेक्शंस और बेनिफिट्स वगैरह भी मेंशन हैं, वो सब आप वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं। अच्छा जी, तो अब मैं आपके साथ अपना ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करूँगी कि मुझे ये प्रोडक्ट कैसी लगी। ये प्रोडक्ट इनकी रिसेंटली लॉन्च हुई है और मैंने इसको जब ऑर्डर किया था, मैंने अपनी इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाई थी, तो वहाँ पर भी काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि बताइए ये कैसा है। तो अब मैंने इसको यूज़ कर लिया है, तकरीबन दो हफ़्ते हो गए हैं, तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ रिव्यू शेयर कर देना चाहिए। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों के कुछ सवालों के जवाब दे देती हूँ कि क्लेंज़र क्या होता है, इसको कैसे यूज़ करते हैं, कब कब यूज़ करते हैं और इसके क्या फ़ायदे हैं। तो क्लेंज़र जो है बेसिकली ये फे, फेस वॉश की तरह होता है। ये आपकी स्किन को, आपके फेस को क्लीन करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये वाला क्लेंज़र जो है ये डेली प्योरीफाइंग क्लींजर है, इसलिए आपने इसको दिन आप इसको डेली यूज़ कर सकते हैं, दिन में दो बार, in the morning and at night time. सोने से पहले और सुबह उठने के बाद आप ये यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि इसकी बहुत थोड़ी सी अमाउंट यूज़ होती है और एक मिनट तक आपने इसको अपने फेस पे मसाज करना है, अपने डैम्प फेस पे, और फिर इसको वॉश कर लेना है पानी के साथ। यहाँ पे मैं आपको इसका टेक्सचर चेक करवा देती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी जितनी अमाउंट निकाली है बिल्कुल थोड़ी सी, बस इतनी ही अमाउंट यूज़ होती है। इसको हम पी साइज़ अमाउंट कहते हैं, यानी कि एक मटर के दाने के बराबर, ठीक है। और इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है, बहुत अच्छा मज़े का टेक्सचर है। और जब आप इसे अप्लाई करते हैं तो इसमें बहुत अच्छे फोम बनते हैं और इतनी सी अमाउंट में आपका फेस बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो जाता है। क्लेंज़र जो है ये आपके स्किन से सारी ऑयल, डर्ट्स, इम्प्योरिटीज़ वगैरह को रिमूव करता है और आपके स्किन को क्लीन करता है।
अच्छा जी, अब इस क्लेंज़र की बात कर लेते हैं। तो ये मैं कुछ टाइम से यूज़ कर रही हूँ और अब मैं आपके साथ अपने रिव्यूज़ शेयर करूँगी कि मुझे कैसा लगा। तो मैं इसको इसी तरीके से यूज़ कर रही थी दिन में दो बार, सुबह में और रात में। इसको यूज़ करने के बाद आपकी स्किन आपको बहुत ज़्यादा क्लीन फील होती है, यानी कि आपके फेस पे चाहे कितना भी ज़्यादा ऑयल हो या आपने सीरम्स या क्रीम वगैरह जो है वो अप्लाई करी हो, वो सब बिल्कुल अच्छी तरीके से रिमूव हो जाती हैं और आपको जो अपना फेस है बिल्कुल क्लीन लगता है। लिटरली अगर आप फिंगर जो है वो अपनी स्किन पर फेर के देखेंगे ना तो आपको बिल्कुल अपनी स्किन क्लीन लगेगी, किसी तरीके के भी कोई ऑयल या जो है आपको डर्ट वगैरह फील नहीं होगी। और दूसरी बात ये कि इस क्लेंज़र का जो मेन क्लेम है वो ये कहते हैं कि हमने इसमें राइस एक्सट्रैक्ट शामिल करें जो आपके स्किन को ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट देते हैं। तो ये चीज़ जो है ये इसके अंदर बिल्कुल ठीक है। इसको यूज़ करने के बाद आपको अपनी स्किन इंस्टेंटली ब्राइटन अप लगती है, बहुत ज़्यादा फ्रेश आपको अपनी फेस लगता है। जैसे कि आपने जो है फेशियल क्लेंज़र या स्क्रब वगैरह होते हैं उसको यूज़ करने के बाद आपको अपना फेस लगता है बहुत ज़्यादा क्लीन, उसी तरीके का इफ़ेक्ट ये आपको देता है और बहुत क्विक एक मिनट के अंदर आपके फेस को क्लीन कर देता है। और दूसरी बात यह है कि ये आपके पोर्स के लिए बहुत अच्छा है, पोर को बहुत अच्छी तरीके से क्लीन कर देता है, जिसके बाद जो है आपको अपने पोर्स काफ़ी हद तक ब्लर लगते हैं। और जो सबसे ज़्यादा बेस्ट बात मुझे इसकी लगी कि गर्मियों में जिन लोगों की ऑयली स्किन होती है उनको काफ़ी ज़्यादा वाइट हेड्स हो जाते हैं, यानी कि छोटे छोटे से जो है वाइट दाने की तरह से दिखते हैं और फिर उसके बाद जब वो इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं तो वो पिंपल बन जाते हैं। ये मसला काफ़ी ज़्यादा होता है ऑयली स्किन वालों के साथ। तो इस क्लेंज़र को यूज़ करने से मैंने एक चीज़ नोट करी कि वो जो वाइट हेड्स होते हैं ना, वो जब बिल्कुल छोटे होते हैं ये तभी उनको बिल्कुल क्लीन कर देता है। अगर आप इसको रोज़ाना यूज़ कर रहे हैं दिन में दो बार, तो उससे क्या होता है कि आपके जो वाइट हेड्स हैं वो इन्फेक्टेड या इन्फ्लेम नहीं होते और फिर वो पिंपल नहीं बनते। इस तरीके से आपकी स्किन जो है वो काफ़ी क्लीन रहती है, पिंपल्स भी आपको बहुत कम होते हैं और पोर्स के लिए भी ये बहुत अच्छा है। तो मुझे ये क्लेंज़र बहुत ज़्यादा पसंद आया और मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है। अच्छा, प्राइस इसके जो हैं वो थोड़े से ज़्यादा हैं, लेकिन इसकी क्वांटिटी के लिहाज से जो है ना वो इसके प्राइस बिल्कुल पैसा वसूल प्रोडक्ट है ये। यानी कि आप इसको एक दफ़ा बाय कर लेंगे तो ये आपकी आराम से दो महीने या शायद इससे थोड़ा ज़्यादा ही निकल जाए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कम यूज़ होती है और हंड्रेड एम एल इसके अंदर क्वांटिटी है। तो एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें, स्पेशली जिनकी ऑयली स्किन है उनके लिए, और इस मौसम में तो जो है ना आपको बहुत मज़ा आएगा ये प्रोडक्ट यूज़ करके। Thank you so much for watching. Video पसंद आई हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका कोई भी क्वेश्चन या सजेशन हो तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं या इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।